बिहार में लगतार लॉक्डाउन के मांग उठ रही थी मगर लॉक्डाउन जो है वो बिहार नहीं होगा यह अच्छी खबर है कि बिहार जो है वो लॉक्डाउन नहीं होगा मगर नाइट कर्फ्यू की बात करें तो अभी बिहार में जो है वो नाइट कर्फ्यू लागू है और कई कड़े नियम जो है वो लागू किया जा सकते हैं कोरोना संक्रमन के बचाव को ले करके यह सूतर बता रहे हैं कि साम 6 बजे से सुभा के 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू जो है वह लागू किया जा सकता है कई कड़े नियम जो है वह कोरोना को लेकर के आज आ सकते हैं इस वक्त मुख्यमंतर इनतीश्कुमार अपने अधिकारियों के साथ मीटिंग कर रहे की तो lockdown जो है वो नहीं लगेगा ये बात निश्चित हो गई है कि बिहार में lockdown नहीं लगने जा रहा है यहां तक कि तीजस्वी आदप ने भी मांग की थी कि weekend lockdown लगना चाहिए मगर तेजस्वी आदफ की भी बातों को नहीं माना है नितीश कुमार ने और नितीश कुमार फैसला लेंगे कि कड़े नियम बनाए जाए दुकानों को खोलने को ले करके दुकान के बंद करने को ले करके इन तमाम चीजों को ले करके जो है वो कड़े नियम आ सकते हैं इस वक्त जो है alternate days पर जो दुकाने हैं वो खुल रही है अलग-अलग दुकानों के लिए अलग-अलग guidelines जो है वो जारी किया गया है और night curfew जो है उसे लागू कराने के लिए पटना पुलिस और बिहार पुलिस जो है वो लगतार काम कर रहे हैं तो कहा यह जा रहा है कि night curfew जो है उस मंत्री हैं वो मानते हैं कि यह कारगर होगा बिहार को एक बार पूरे तरीके से lockdown करना सही नहीं होगा यह कहना है तमाम लोगों जो अधिकारी है या फिर नितीश कुमार है यह सूत्र बता रहे हैं कि lockdown नहीं किया जाएगा बिहार को अब बिहार के लोग जो लगतार मांग क रहे थे या फिर विपक्ष की पार्टिया की बात कर रही या फिर एंडिये खेमे में जो अन्य पार्टिया हैं वो भी मांग कर रही थी लॉक्डाउन की तो सीधा फैसला जो है वो आने जा रहा है और आज शाम में नितीश कुमार जो है वो एलान कर सकते हैं कि नाइट कर्फ जो है उन किया जाएगे और यह हमरें ल कितले हैं तो किया लेंगे तो उने उनमें क्या कुछ बदलाव आएगा कि नया और बदलाव निकल न्हीं करके सामने आएगे उन तमाम ख़बरों से हम आपको जूड़े रहेंंगे आप बनेुर है रहों है झाल